नमस्कार बच्चों, मैं Sangita Bhalerao मैडम, कक्षा सातवीं बी और सी के बच्चों को गणित पढ़ाती हूँ। देखो बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने भागीदारी किसको कहते हैं और भागीदारी के उदाहरण किस तरह से हल करने हैं तो किताब में जो उदाहरण हल करके दिए हैं, इनको अध्ययन करके हम लोगों ने ये समझ लिया था कि ये भागीदारी किसको कहते हैं और उसी प्रकार उसके उदाहरण किस तरह से हल किए जाते हैं, ये भी मैंने आपको किताब के उदाहरण जो है वो आपको हल करके दिखाए थे। उसके बाद जो बाकी के दो उदाहरण थे वो भी मैंने आपको पढ़कर हल करने के लिए और उसी तरह समझ लेने के लिए कहा गया था। आज इस वीडियो में हम लोग प्रश्न संग्रह उनचालीस, प्रश्न संग्रह उनचालीस में जो भागीदारी के उदाहरण हैं वो किस तरह से हल करने के हैं तो ये मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इसमें से देखो पांच उदाहरण हैं, पांच में से सिर्फ चार उदाहरण हमें एक से लेकर चार तक उदाहरण हमें हल करने हैं। तो पहला और चौथा उदाहरण मैं करके दिखाने वाली हूँ और दूसरा और तीसरा उदाहरण आपको होमवर्क में करना है। तो देखो प्रश्न संग्रह उनचालीस में पहला उदाहरण है, सुरेश और रमेश ने एक लाख चवालीस हजार रुपये निवेश कर चार अनुपात पाँच के अनुपात में एक भूखंड खरीदा। कुछ वर्ष पश्चात उन्हें बेचकर उसे बीस प्रतिशत लाभ हुआ, तो प्रत्येक को कितना लाभ हुआ? फिर से एक बार गणित पढ़ती हूँ। सुरेश और रमेश ने एक लाख चवालीस हजार रुपये निवेश करके चार अनुपात पाँच के अनुपात में एक भूखंड खरीदा और कुछ वर्ष पश्चात उसे बेचकर उन्हें बीस प्रतिशत लाभ हुआ, तो प्रत्येक को कितना लाभ हुआ? देखो ये गणित किस तरह से हल करना है और वो आपको समझ लेने का है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखेंगे सुरेश और रमेश का के निवास का अनुपात जो है वो चार अनुपात पाँच है और उनको बीस प्रतिशत लाभ हुआ है और इसीलिए सुरेश का अनुपात हम लोग चार एक्स मानेंगे और रमेश का अनुपात हम लोग पाँच एक्स मानेंगे और इसीलिए चार एक्स जोड़ पाँच एक्स बराबर कुल निवेश और इसलिए चार और पाँच कितने हो गए नौ एक्स, नौ एक्स बराबर कुल निवेश कौन कितना है उनका एक लाख चवालीस हजार, इसलिए नौ एक्स बराबर एक लाख चवालीस हजार। तो यहाँ पर हमें एक्स का मान ज्ञात करना है, नौ की आवश्यकता नहीं, दोनों के बीच में गुना का चिन्ह इसलिए उसके विरुद्ध क्रिया करेंगे भाग, और फिर दोनों पक्षों में दोनों साइड से हम लोग नौ से भाग करेंगे, इसलिए नौ एक्स बटे नौ बराबर एक लाख चवालीस हजार बटे नौ। तो फिर यहाँ पर उसका कारण लिखने का है दोनों पक्षों में नौ से भाग देने पर, तो नौ एक्स बटे नौ बराबर एक लाख चवालीस हजार बटे नौ। फिर से यहाँ पर नौ एकम नौ, नौ एकम नौ, अभी यहाँ पर नौ एकम नौ, उसके बाद नौ के पहाड़े में चौदह आते नहीं, इसलिए नौ एकम नौ, चौदह में से नौ घटाए तो पाँच रह गए, यहाँ पर हो गए चौवन। तो फिर नौ के पहाड़े में चौवन आते नौ छक चौवन और एक दो तीन शून्य वैसे की वैसे रख दे, इसलिए एक्स का मान आ गया सोलह हजार रुपये। अभी देखो अभी ये एक्स का मान मालूम हो गया तो हम लोग इसके आधार पर हमें सुरेश का निवेश ज्ञात करना है। तो सुरेश का निवेश कितना है तो चार एक्स, तो इसलिए चार एक्स मतलब चार गुना एक्स, इसलिए एक्स का वैल्यू मान आ गया सोलह हजार, इसलिए चार गुना सोलह हजार बराबर सोलह चौक चौसठ हजार रुपये।
उसके बाद है रमेश का निवेश। रमेश का निवेश है पाँच एक्स, यानी यहाँ पर लिखा है देखो पाँच एक्स, पाँच एक्स का मतलब पाँच गुना एक्स, और एक्स का मान आया है सोलह हज़ार रुपये, इसलिए सोलह गुना पाँच, सॉरी पाँच गुना सोलह हज़ार यानी सोलह पाँचे अस्सी हज़ार रुपये। तो ये दोनों का निवेश हो गया। अभी उनको कितना लाभ हुआ है, बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत मतलब बीस बटे सौ, इसीलिए सुरेश का लाभ हम लोग निकालेंगे। तो सुरेश ने कितना निवेश किया है, चौंसठ हज़ार, चौंसठ हज़ार में बीस प्रतिशत लाभ यानी चौंसठ हज़ार गुना बीस बटे सौ। अभी यहाँ पर देखो चौंसठ हज़ार गुना बीस बटे सौ, देखो यहाँ का एक शून्य कैंसिल, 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 तो अभी यहाँ पर रह गए कितने, छः सौ चार सॉरी छः हज़ार चार सौ गुना दो। तो देखो यहाँ पर दो शून्य शून्य दो शून्य शून्य दो चौक आठ और दो चौक बारह, यानी उत्तर आ गया बारह हज़ार आठ सौ। इसका मतलब रमेश सुरेश को बारह हज़ार आठ सौ रुपये का लाभ हुआ। अभी रमेश का लाभ, रमेश को कितना हुआ था, निवेश कितना है उसका अस्सी हज़ार रुपये, उसको भी बीस प्रतिशत लाभ हुआ, इसलिए अस्सी हज़ार गुना बीस बटे सौ, फिर से अस्सी हज़ार गुना बीस बटे सौ, यानी देखो यहाँ पर ये भी एक शून्य कैंसिल किया, ये भी कैंसिल किया, उसके बाद ये कैंसिल हुआ, एक कैंसिल हुआ, तो अभी यहाँ पर रह गए एक सिर्फ, तो इसलिए आठ हज़ार गुना दो, आठ दूना सोलह हज़ार, इसीलिए रमेश का लाभ हुआ सोलह हज़ार रुपये। तो इस तरह से ये पहला गणित जो है वो आपको मैंने इस वीडियो में हल करके दिखाया है। वीडियो देखकर आपको ये गणित जो है अपने नोट, अपने कॉपी में कॉपी करने का है। और उसके बाद आप लोगों को दूसरा एक चौथा उदाहरण मैं आपको हल करके दिखाने वाली हूँ। देखो चौथा उदाहरण है, अ और ब ने मिले लाभ को चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये को तीन अनुपात सात के अनुपात में बांट लिया। प्रत्येक ने मिले लाभ की रकम का दो प्रतिशत रकम सैनिक कल्याण निधि में दी, तो प्रत्येक ने कल्याण निधि में कितनी रकम जमा की। तो फिर से एक बार पढ़ती हूँ, अ और ब ने मिले लाभ चौबीस हज़ार पाँच सौ को रुपये को तीन अनुपात सात के अनुपात में बांट लिया। प्रत्येक ने मिले लाभ की रकम का दो प्रतिशत रकम सैनिक कल्याण निधि में जमा किया, तो प्रत्येक ने कल्याण निधि में कितनी रकम जमा कर दी। तो देखो अभी ये गणित आप लोगों को किस तरह से हल करना है। तो देखो यहाँ पर अ और ब का अनुपात जो है वो तीन एक्स और सात एक्स मानेंगे, क्योंकि तीन अनुपात सात ये उनका अनुपात है, इसलिए तीन एक्स और सात एक्स मानेंगे। इसलिए तीन एक्स अधिक जोड़ सात एक्स बराबर कुल लाभ। तो देखो तीन और सात कितने हो गए, दस, दस एक्स बराबर कुल लाभ कितना हुआ है, चौबीस हज़ार पाँच सौ। अब यहाँ पर भी हमें एक्स का मान ज्ञात करना है, दस की आवश्यकता नहीं, दोनों के बीच में गुना है उसके विरुद्ध क्रिया करेंगे भाग, इसलिए दस एक्स बटे दस बराबर चौबीस हज़ार पाँच सौ बटे दस, यानी दोनों पक्षों में दस से भाग दिया। तो फिर यहाँ पर दस एक्स बटे दस बराबर चौबीस हज़ार पाँच सौ बटे दस, दस एकम दस, दस एकम दस। देखो यहाँ पर भी एक शून्य समझ लो कैंसिल किया, यहाँ पर एक शून्य कैंसिल किया तो उत्तर आ गया दो हज़ार चार सौ पचास। तो एक्स का मान आ गया दो हज़ार चार सौ पचास रुपये।
अभी देखो अ को कितना लाभ हुआ है तो तीन एक्स रुपये लाभ हुआ है, यानी तीन गुना दो हज़ार चार सौ पचास एक्स का मान आया है। तो इसीलिए मतलब उसको देखो तीन शून्य शून्य तीन पचे पंद्रह हासिल एक तीन चौक बारह और एक तेरह हासिल एक तीन दूना छः और एक सात, यानी सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये लाभ हुआ है। बो को कितना लाभ हुआ है? सात एक्स, यानी सात गुना दो हज़ार चार सौ पचास, इसलिए सात शून्य शून्य सात पचे पैंतीस हासिल आ गया तीन, सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस हासिल तीन और सात दूना चौदह और तीन सत्रह, यानी उत्तर आ गया सत्रह हज़ार एक सौ पचास। अभी देखो उन्होंने सैनिक कल्याण निधि ने दो प्रतिशत रकम जो है वो डोनेट की है, यानी दे दी है। तो इसलिए अ ने सैनिक कल्याण निधि में दी गई रकम कितनी है? तो सात हज़ार तीन सौ पचास गुना दो बटे सौ। तो फिर यहाँ पर देखो सात हज़ार तीन सौ पचास गुना दो बटे सौ, देखो यहाँ का एक शून्य कैंसिल, यहाँ का एक शून्य कैंसिल, दो एकम दो, दो पाँचे दस, फिर पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, सात में से पाँच घटाया तो दो, यहाँ पर हो गए तेईस, पाँच चौक बीस, फिर से तीन रह गए पैंतीस, पाँच सते पैंतीस, यानी कितने हो गए एक सौ सैंतालीस रुपये वो ने कल्याण निधि में जमा किए। उसके बाद अभी ब ने सैनिक कल्याण निधि में कितनी रकम जमा की, तो इसके लिए भी सत्रह हज़ार एक सौ पचास गुना दो बटे सौ, क्योंकि उसका लाभ जो है वो सत्रह हज़ार एक सौ पचास रुपये हुआ है, उसका दो प्रतिशत, तो इसलिए सत्रह हज़ार एक सौ पचास गुना दो बटे सौ। फिर से यहाँ का भी एक शून्य कैंसिल, यहाँ का भी एक शून्य कैंसिल, दो एकम दो, दो पाँचे दस, फिर से पाँच एकम पाँच, पाँच दिया पंद्रह, सत्रह में से पंद्रह घटाए तो दो आ गए, यहाँ पर बीस हो गए, सत इक्कीस हो गए, पाँच चौक बीस, फिर से एक रह गया पंद्रह हो गए, पाँच दिया पंद्रह, तो कितना आ गया तीन सौ तिरालीस रुपये। तो इस तरह से ये दो गणित जो है वो मैंने आपको हल करके दिखाए हैं। ये दोनों गणित जो है वो आप लोगों को इस वीडियो में देखकर अपने कॉपी में लिख लेने के हैं और जो बचे हुए दूसरा और तीसरा गणित है वो आपको इसी प्रकार हल करने का प्रयास करना है। धन्यवाद।